हेलो फ्रेंड्स, देखने में लग रही है ना ये लड्डू एकदम डिलीशियस और माउथ वाटरिंग। तो welcome back to my channel Preet food. मैं हूं हरप्रीत। आज मैं आपके लिए लेकर आई हूं khajur dry fruit laddu. ये पंद्रह मिनट में तैयार होने वाले लड्डू हैं जिसे आप बना सकते हैं इस सर्दी में। तो अगर आपको वीडियो देखने के बाद वीडियो पसंद आए तो वीडियो के नीचे लाइक का बटन दबाना ना भूलें। साथ साथ में मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना भी ना भूलें, क्योंकि रेगुलर वीडियो बनाने में थोड़ी सी मेहनत तो लगती है, तो इसके लिए आपका सपोर्ट बहुत ज़रूरी है। आओ देखिए खजूर ड्राई फ्रूट लड्डू बनाने के लिए हमें किन सामान की ज़रूरत है। यहाँ पर मैंने लिया हाफ कटोरी शक्कर की सोगी है, कटे हुए काजू, कटे हुए वॉलनट अखरोट, आधी कटोरी लिए हुए हैं कटे हुए बादाम, एक कटोरी मैंने खजूर की ली है जिसको बारीक काट लिया है, इलायची पाउडर है ये ये मेलन सीड्स है, वाटरमेलन और मेलन के सीड्स है ये। अगर फ्रेंड्स इसमें आपको कोई ड्राई फ्रूट पसंद नहीं है तो उसको आप स्किप करके अपने मनपसंद ड्राई फ्रूट ले सकते हैं। इसको बनाने के लिए मैंने सबसे पहले एक कढ़ाई ली है। कढ़ाई में सब ड्राई फ्रूट डाल दिए, सोगी को छोड़कर। इसको हम ड्राई रोस्ट करेंगे। ध्यान ये रखना है कि ड्राई फ्रूट का कलर चेंज ना हो, बस इसमें थोड़ा सा क्रंच आ जाए। इसको ड्राई रोस्ट करेंगे। ड्राई फ्रूट्स को रेगुलर हिलाते हुए हमने रोस्ट करना है ताकि हमारे ड्राई फ्रूट नीचे से जल ना जाए। यहाँ पर फ्रेंड्स हमारे ड्राई फ्रूट रोस्ट हो चुके हैं। अब हम इसको एक प्लेट में निकाल देंगे। उसी कढ़ाई में अब हम वन फोर्थ स्पून घी का डालेंगे। यहाँ पर मैंने देसी घी यूज़ किया है। अब हम इसमें सोगी डालेंगे। सोगी को एक से दो मिनट पकाएंगे ताकि सोगी हमारी थोड़ी सॉफ्ट हो जाए। देखिए सोगी हमारी यहाँ पर भून चुकी है। अब हम इसको उसी प्लेट में निकाल देंगे जिसमें बाकी ड्राई फ्रूट निकाले थे। अब फिर से हम कढ़ाई में आधा चम्मच देसी घी डालेंगे। देसी घी डालने के बाद जो हमने बारीक कटी हुई खजूर रखी है उसको डालेंगे और इसको थोड़ा सा हम भूनेंगे जब तक कि हमारी खजूर सॉफ्ट नहीं हो जाती।
खजूर को हम लगातार हिलाते हुए पकाएंगे ताकि नीचे से जल ना जाए, क्योंकि खजूर हमारी काफ़ी सॉफ्ट होती है, मीठी होती है। तो अगर इसको हिलाना छोड़ देंगे तो नीचे से जल सकती है और हमारे जो लड्डू का टेस्ट है वो भी कड़वा हो सकता है। यहाँ पर फ्रेंड्स खजूर हमारी थोड़ी सी सॉफ्ट हो चुकी है। अब हम यहाँ पर डालेंगे शक्कर। शक्कर जब डालते हैं तब शक्कर डालने के बाद भी इसको कंटिन्यूसली हिलाते रहेंगे। शक्कर और खजूर फ्रेंड्स दोनों मीठे हैं तो ईज़िली हमारा मिक्सचर जो नीचे से जल सकता है। अगर मिक्सचर नीचे से जल गया तो हमारे लड्डू में एक कड़वापन आ जाएगा। तो इसलिए प्लीज़ इसको ध्यान रखें, कंटिन्यूसली हिलाते रहें जब लड्डू तैयार करें। दो से तीन मिनट इसको पकाएंगे, तब तक जो शक्कर है वो हमारा पानी छोड़ देगी, थोड़ी सी लिक्विड फॉर्म में आ जाएगी। देखिए यहाँ पर शक्कर हमारी थोड़ी सी लिक्विड फॉर्म में आ गई है। खजूर और शक्कर जब हम डालते हैं तो ये हमारी बाइंडिंग का काम भी करते हैं, जो ड्राई फ्रूट है इसको बाइंड करेगी और मिठास इसके साथ ही आएगी लड्डू में। खजूर और शक्कर को तीन से चार मिनट पकाएंगे, उसके बाद हम रोस्ट किए हुए ड्राई फ्रूट डालेंगे। ड्राई फ्रूट को मिक्स करेंगे, साथ में हम इलायची पाउडर डाल देंगे। इलायची पाउडर डालने के बाद इसको मिक्स करेंगे ताकि हमारा ड्राई फ्रूट खजूर और शक्कर के मिक्सचर में मिक्स हो जाए। इसको दो से तीन मिनट हिलाएंगे, उसके बाद हम इसका गैस फ्लेम ऑफ कर देंगे और इसको ठंडा करेंगे। मिक्सचर को हम हिलाते हुए ठंडा करेंगे, अगर नहीं तो इसको एक प्लेट में ट्रांसफ़र कर देंगे। अब यहाँ पर हमारा मिक्सचर ठंडा हो गया है। अब इसको एक बार हाथ से अच्छी तरह से मिक्स करेंगे और हाथ पर थोड़ा सा घी या तेल लगा लेंगे और इसको हम अपने मनपसंद साइज़ में लड्डू बना लेंगे। जितना साइज़ आपको चाहिए उसी हिसाब से पोर्शन लेकर लड्डू तैयार कर लें। इसको थोड़ा सा दबाते हुए हाथ पर राउंड घुमाएंगे और लड्डू तैयार कर लेंगे। यहाँ पर फ्रेंड्स लड्डू हमारा रेडी है। अब हम इसको एक पेपर कप में रख लेंगे। ये मार्केट जैसा ही लगेगा, डेकोरेशन में काफ़ी अच्छा लगता है। इसी तरह से अब हम सारे मिक्सचर के लड्डू तैयार कर लेंगे। यहाँ पर फ्रेंड्स हमने अपने मिक्सचर के सारे लड्डू तैयार कर लिए हैं। लड्डू दिखने में काफ़ी यमी लग रहे हैं। ये बिल्कुल हलवाई स्टाइल है, हलवाई लोग इसी तरह से इसको तैयार करते हैं। सर्दी में तो फ्रेंड्स इस लड्डू के काफ़ी बेनिफिट्स हैं, हमारे शरीर को काफ़ी एनर्जी देते हैं। फ्रेंड्स मेरी इस रेसिपी को फॉलो करके आप घर पर लड्डू ज़रूर तैयार करें और अपने एक्सपीरियंस मेरे साथ कमेंट बॉक्स में share करें।
फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगे तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, share और सब्सक्राइब ज़रूर करें। मेरे चैनल का नाम है Preet Food. जल्द मिलेंगे फ्रेंड्स एक नई रेसिपी, एक नई वीडियो के साथ। Thanks for watching.